भारत में नौकरियों की बाढ़ सी आ गई है। आप बड़े-बड़े चैनलों, बड़े-बड़े अखबारों और बड़े-बड़े इश्तिहार में देख रहे होंगे कि आखिरकार किस कदर लोग कतार में लगकर ज्वाइनिंग लेटर ले रहे हैं। वह बात अलग है कि लोग कहीं लेटर के बदले एक दमदार व मजबूत डंडे ले रहे हैं। भारत में राम राज्य की स्थापना का दस्तूर लगातार जारी है। नमस्कार, मैं मौजूद हूं DurgeshMishra एक Naye Mudde के साथ। बात करेंगे इस वीडियो में उन बेरोजगार युवाओं की कि जो शायद सपने देखते हैं, सपने बुनते हैं, लेकिन हालात क्या होते हैं। बेरोजगारों को नौकरियों तो ऐसे परोसी जा रही हैं कि जैसे मानो भंडारे में पूड़ी और सब्जी, लेकिन वास्तविकता क्या है इसके बाद भी हम दिखाएंगे कि आखिरकार इस देश में हालात कहां से कहां जा पहुंचे हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और समझिए कि आखिरकार देश के उस हिस्से में किस कदर और किस हालात में दृश्य सामने आ रहे हैं जहां पर आंखें आपकी नम हो सकती हैं। शवों को उठाने और ले जाने के लिए ग्रेजुएशन व पोस्ट ग्रेजुएट और इंजीनियर तक लाइन में लगे हुए हैं। और इतना ही नहीं, लाइन में लगने के बाद में भी वह शायद शवों को उठाकर ले जा पाएंगे या उस पद की नौकरी कर पाएंगे, ये भी अभी तय नहीं है। समझिए जरा, Kolkata में एक ऐसी दशा सामने आ गई कि जहां पर आपके जहन में जरूर आएगा कि शायद मेरा बच्चा इंजीनियर या पोस्ट ग्रेजुएट ना बने। समझाते हैं, Kolkata के नील रत्न सरकार मेडिकल कॉलेज में और अस्पताल में मात्र छह पदों की वैकेंसी निकाली गई और उन छह पदों में तकरीबन आठ हजार लोगों ने फॉर्म भरा। यह वैकेंसी पहले डॉम नाम से निकाली गई, जो कि एक डॉम प्रजाति हुआ करती थी, लेकिन अब यह फॉरेंसिक मेडिसिन एंड टेक्नोलॉजी विभाग में लैब असिस्टेंट पोस्ट के लिए कर दी गई। वो इसलिए कि इसमें कक्षा आठ पास भी लिए जाएं और इंजीनियर भी लिए जाएं। डिटेल में बताते हैं, शवों को संभालने का काम करना, इसके लिए मात्र उनको पंद्रह हजार रुपए की सैलरी मिलेगी। बेटा या बेटे सीधे तौर पर इंजीनियर की पढ़ाई करता है और अपने माँ-बाप के खून पसीने की कमाई को पढ़ाई में लगाता है। उसका एक सपना होता है कि आखिरकार वह पढ़ लिख कर किसी अच्छी पोस्ट पर, किसी अच्छी कंपनी में, किसी जिम्मेदारी के साथ में कोई काम करे, लेकिन यहाँ ऐसा कतई नहीं है।
महज पंद्रह हजार की नौकरी और वो भी शवों को उठाने, ले जाने और उनका देखरेख करने के लिए मात्र रखा गया। मात्र छह पदों की नौकरी और आठ हजार आवेदन। और मैं शायद ये भी बता दूं आपको कि इन छह पदों के लिए जितने भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर या ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट ने आवेदन किया, शायद उनका भी नंबर आएगा, ये भी अभी तय नहीं हुआ। मेडिकल कॉलेज अधिकारी ने कहा है कि जब अभ्यर्थियों द्वारा भेजे गए आवेदन की स्क्रूटनी की गई तो पता चला कि पद के आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों में करीब 100 इंजीनियर, 500 स्नातकोत्तर और 2200 स्नातक शामिल हैं। इनमें से चौरासी महिलाएं भी उम्मीदवार हैं। खास बात यह है कि साथ में सात सौ चौरासी शॉर्ट लिस्ट कर दिया गया है, यानी कि उनको हटा दिया गया है, वो इस लिस्ट में नहीं रह पाएंगे। हालांकि यह कोई पहली बार नहीं हुआ है। इससे पहले सन 2017 में मालदा मेडिकल कॉलेज में एक ऐसे पद के लिए पीएचडी और एमफिल डिग्री वालों तक के लिए आवेदन आ गए थे, जिनका भी यही काम था, शवों को हैंडल करना और ले जाना। वहीं न्यू इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट कहती है कि साल 2019 में कूच बिहार मेडिकल कॉलेज व अस्पताल में आठ पदों के लिए पोस्ट ग्रेजुएट ने अप्लाई किया था। इस भारत में राम राज्य और नौकरियों की बौछार होने में आप जो दृश्य देख रहे हैं वो वाकई में हैरत का सा है। इतिहास के पन्नों को अगर कुरेदे तो शायद मायावती सरकार हो या अखिलेश सरकार हो या अन्य सरकारें हों, इतने दृश्य पहले कम देखने को मिले होंगे। लेकिन मौजूदा वक्त में जो बेरोजगार हैं, जो कम कमाने वाले हैं, उनके हालात क्या हैं वो ज़मीनी स्तर पर आपसे ज़्यादा कोई नहीं जान सकता। नमस्कार, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, कुछ जानकारी मिल पाई हो, कुछ समझ में आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। और हाँ, कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएं कि आखिरकार आने वाले वक्त में बेरोजगारी की स्थिति किस कदर हावी होने वाली है।